हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते ऑल ऑफ यू। मैं sristi thakur S S educator channel में आपका स्वागत करती हूँ। इस चैनल पे आपको CTET और भी जितने तरह के टेट हैं उसकी तैयारी करवाई जाती है। और इससे पहले तो ये इस चैनल पे फर्स्ट टाइम ऑनलाइन क्लासेज स्टार्ट हो रही है। इससे पहले ऑफलाइन क्लासेज ली जा रही थी मेरे द्वारा, बट इस बार मैं आप लोगों को पहली बार ऑनलाइन क्लासेस लेने जा रही हूँ। इसलिए please support me, like, share and subscribe my channel. इससे पहले uh, मैं आपको बता दूँ, जो सबसे बड़ी बात यह है, जो सीडीपी की क्लासेज भी इस चैनल पे स्टार्ट होने वाली है बहुत जल्द, बट वो CTET की डेट्स आ जाती है उसके बाद फिर मैं आप लोगों को बहुत जल्द बताने वाली हूँ जो सीडीपी की क्लासेस कब से स्टार्ट होने वाली हैं। तो एक बार मेरे चैनल पे ज़रूर आएँ और सीडीपी की क्लासेस को ज़रूर देखें। तब तक मैं आप लोगों को कुछ जो एसएसटी की जो सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है, जैसे हमारा आवर solar system, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं बता रही हूँ, जो इस चैप्टर से क्वेश्चन आते ही आते हैं। जिसमें मैं आप लोगों को जो सबसे कॉमन बात है इस टॉपिक की, एट प्लैनेट्स, उसके बारे में मैं आप लोगों को बता रही थी। जो एट प्लैनेट्स हैं वो Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. There are eight planets in our solar system. तो एट प्लैनेट्स में मैं आप लोगों को मरकरी और वेनस के बारे में बता चुकी थी, बुध और शुक्र ग्रह के बारे में बता चुकी थी। आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ अर्थ के बारे में। अर्थ एक ऐसा प्लैनेट है जिस पर हम लोग, जिस पर लाइफ सक्सेस है, जिस पर हम लोग अपनी लाइफ को सरवाइव कर सकते हैं। वह एक, एक ऐसा यूनिक प्लैनेट है जिसे हम लोग अर्थ के नाम से जानते हैं, जिस पर लाइफ क्या है, सक्सेस है, सरवाइव किया जा सकता है, किया जा सकता नहीं है, किया जा रहा है। और इसके बाद सबसे अर्थ की सबसे बड़ी बात यही है, जो इस पर एयर है, एयर वहीं रहेगा जहाँ पे वाटर रहेगा और वाटर वहाँ रहेगा जहाँ पे एयर होगा। तो एयर और वाटर के कारण हमारे अर्थ पे लाइफ सक्सेस है। और अर्थ पे जो सबसे ज़्यादा अच्छी बात यही है, जो इसे हम लोग अगर दूसरे प्लैनेट से देखते हैं तो इसका कलर जो है वो बिल्कुल ब्लू कलर दिखता है ड्यू टू वाटर। वाटर के कारण इसका कलर ब्लू दिखता है। वाटर का कलर कैसा होता है हम सभी लोग जानते हैं, जो वाटर का कलर जो होता है वो ब्लू होता है। और अगर हम लोग दूसरे प्लैनेट से देखें तो दूसरे प्लैनेट से बिल्कुल ब्लू कलर दिखता है, इसीलिए हम लोग इसे ब्लू कलर के नाम से भी जानते हैं। और अर्थ जो है वह अपना एक चक्कर को पूरा करने में कितना टाइम लगाता है, 365 डेज एंड एट आवर्स यह अपना वन रोटेशन को कंप्लीट करने में 365, अ, डेज एंड 8 आवर्स का टाइम लगाता है। किसी किसी बुक में हम लोग 6 आवर्स भी देखते हैं। और इसके अलावा इसकी सबसे बड़ी बात यही है अर्थ की, जो यहाँ पर वेदर और सीजन जो है वह चेंज होते रहते हैं। Weather is change day to day and hour to hour. हमारे अर्थ पे वेदर जो है वह day to day and hour to hour change होते रहते हैं। इसके अलावा सीजन जो होता है, season change every 3 months. Season जो होता है वह प्रत्येक 3 मंथ्स में वह चेंज होते रहता है। इसके बाद हम लोग, अ, इसके बारे में एक चीज़ और जानेंगे, जो हमारा अर्थ जो है इस पे उपग्रहों की संख्या जो है वह कितनी है, वह 1 है, जिसे हम लोग मून के नाम से जानते हैं। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो, अ, प्लैनेट के बारे में पढ़ने वाले हैं वह है हमारा मार्स। मार्स प्लैनेट जो है जिसे हम लोग मंगल ग्रह के नाम से जानते हैं। मंगल ग्रह को हम लोग रेड प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं। रेड प्लैनेट इसे हम लोग क्यों बोलते हैं? Due to iron oxide. Iron oxide के कारण इसका कलर जो है वह रेड कलर का दिखता है, इसलिए हम लोग इसे आयरन ऑक्साइड के नाम से जानते हैं। इसके अलावा, अ, मंगल ग्रह पर जो उपग्रहों की संख्या है वह कितनी है? वह 2 है, जिसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? फोबोस और डिमोस। फोबोस और डिमोस के नाम से हम लोग जानते हैं किसे? उपग्रह, उपग्रह को, जो किस ग्रह पे पाया जाता है? मंगल ग्रह पे। इसके अलावा मंगल ग्रह पे एक माउंटेन्स है जिसे हम लोग निक्स ओलंपिया के नाम से जानते हैं। और यह निक्स ओलंपिया जो, अ, माउंटेन है वह किस पर है? मंगल ग्रह पर है। और इसकी जो ऊंचाई है वह माउंट एवरेस्ट से भी 3 गुना ऊंचा है। यह कौन? निक्स ओलंपिया। और हम लोग जैसे जानते हैं जो हमारे अर्थ का जो सबसे, अ, मतलब ऊंचा, अ, पर्वत जो है वो माउंट एवरेस्ट को जानते हैं, तो यह माउंट एवरेस्ट से भी क्या है? 3 गुना बड़ा है। कौन? निक्स ओलंपिया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट जो प्लैनेट के बारे में पढ़ने वाले हैं वह है जुपिटर। जुपिटर जो है वह सबसे बड़ा ग्रह है, इसे हम लोग येलो प्लैनेट के नाम से भी जानते हैं और इसे हम लोग हिंदी में बृहस्पति ग्रह भी बोलते हैं। इसके अलावा इस पर जो, अ, उपग्रहों की संख्या है वह भी कितनी है? उपग्रहों की संख्या जो है वह इस पर, अ, 67 उपग्रह है। जिस पर जो सबसे ज़्यादा उपग्रहों की संख्या अगर किसी प्लेनेट है पे है तो वह किस पर है? जुपिटर पर। जुपिटर पर सबसे ज़्यादा उपग्रहों की संख्या है। जुपिटर के बाद जो उपग्रहों की संख्या सबसे ज़्यादा है वह है सैटर्न पे। सैटर्न पे 62, अ, है और, अ, जुपिटर पे 67 है। इसके बाद हम लोग और भी बहुत सारी बातें जानेंगे, अ, जुपिटर के बारे में, सैटर्न के बारे में, यूरेनस एंड नेपच्यून के बारे में। और इस वीडियो में मैं इतना ही बता सकती हूँ क्योंकि बहुत लंबा हो जाने के बाद लोग इस, इसे देखना पसंद नहीं करेंगे, इसीलिए वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसलिए मैं आज इसे यहीं पे स्टॉप करती हूँ और इसके बाद और आगे जो भी, आगे जो भी जानकारी दी जाएगी उसे आप लोग देखते रहें और उसे देखने के लिए like, subscribe and share my channel. Thank you.